जय हिंद everyone, this is Hasan Raza. I hope कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। आज की जो टॉपिक है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं Andaman and Nicobar Islands के ऊपर। सो, देखेंगे एक एक करके इसकी हिस्ट्री क्या है, इसकी ज्योग्राफी क्या है, इसकी पॉलिटी क्या है, इसकी एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीज़न क्या है, क्लाइमेट के बारे में बात करेंगे, ट्राइब के बारे में बात करेंगे, यहाँ के रिलीजन के बारे में बात करेंगे। सो, एक एक करके सारे डिटेल्स में बात करेंगे। So let's begin.
सो ये Andaman and Nicobar Islands जो है इसको एमराल्ड आइलैंड भी कहा जाता है। Andaman and Nicobar Island और Emerald Island is a union territory, is an union territory of India consisting of 572 island of which 38 are inhabited. मतलब अड़तीस, पाँच सौ बहत्तर में अड़तीस रहने लायक है। ये है Andaman Nicobar Islands, आप देख सकते हो ये वाला पार्ट Andaman Nicobar Islands है। इसकी कैपिटल जो है पोर्ट ब्लेयर, पोर्ट ब्लेयर इसकी कैपिटल है जो कि साउथ Andaman में है। ये देखो, अगर हम ये Andaman को डिवाइड कर देते हैं, ये नॉर्थ वाला, ये मिडिल वाला और ये सदर्न पार्ट, तो यहीं पे है पोर्ट ब्लेयर। अब इसको जो एक वर्ड है कि एमराल्ड आइलैंड, इसको एमराल्ड आइलैंड क्यों कहा जाता है ना, because the union territory comprises कितना, अराउंड 500 आइलैंड्स, 500 आइलैंड्स ऑलमोस्ट वहाँ पे मतलब बिखर गए हैं, scattered like green gems, green gems, अब रत्न की तरह दिख रहा है, green gems in the Bay of Bengal, that's why they are called Emerald Island. I hope कि आप सबको क्लियर हो गया होगा। Then it is called the southward extension of Arakan Yoma. अच्छा, ये आराकन योमा का साउथवर्ड एक्सटेंशन है। Then what is Arakan Yoma? Arakan Yoma is the extension of Himalaya located in the Myanmar. ये कहाँ पे है? म्यांमार में। ये वाला आप देख सकते हो, ये वाला हिस्सा यही बताया जाता है। The Arakan Yoma mountains are known as Rakhine mountains. Rakhine mountains, these are a mountains range in the western Myanmar between the coast of Rakhine state और सेंट्रल ऑफ म्यांमार बेसिन, जहाँ से इरावड़ी रिवर भी फ्लोज होती है। इरावड़ी रिवर भी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। तो it is the southward extension of Arakan Yoma. Then देखते हैं इसकी हाईएस्ट पीक के बारे में बात करेंगे। So saddle peak, S A D D L E P E A K, saddle peak. Saddle peak in the north Andaman is the highest peak. ये वाला पार्ट देख सकते हो, ये नॉर्थ Andaman मैंने बताया था, बीच वाला मिडिल Andaman और नीचे वाला south Andaman. So northern Andaman में ये saddle peak है जिसकी हाई, हाइट है ऑलमोस्ट 737 मीटर।
है ना, 737 मीटर Andaman, नॉर्थ Andaman में है। और कौन सा हाईएस्ट पीक है? Saddle peak. And Mount Thuillier, Thuillier जो हाईएस्ट पॉइंट है ये निकोबार का है, ये Andaman का नहीं, ये निकोबार का है। And it is located at on the island of Great Nicobar. ये वाला Andaman पार्ट है, इसके नीचे जो है वहाँ पे ग्रेट निकोबार है और वहाँ पे माउंट थुलियर है, ठीक है। तो याद रखिएगा saddle peak is the highest peak of Andaman and Nicobar, Andaman island. अब बात करेंगे Andaman and Nicobar जो आइलैंड है बना कैसे ना। Andaman and Nicobar islands were form due to the collision between Indian plate and Burma minor plate. देखो जब ये एक मैं पिक्चर दिखा देता हूँ, ये वाला है एक प्लेट, ये वाला एक प्लेट है। जब दो प्लेट आपस में टकराते हैं फिर एक के ऊपर एक जो वेटेड होगा वो नीचे चला जाएगा और जो हल्का होगा थोड़ा लाइटर वो ऊपर जाएगा, ऐसे करके माउंटेन बनता है एज लाइक हिमालयन माउंटेन। तो Andaman and Nicobar भी वैसे ही बना था। The islands have dense tropical rain forest. अगर हम बात करेंगे कौन सी वेजिटेशन देखा मिलता है वहाँ पे न, tropical rain forest. The islands host the Andaman and Nicobar command, the only tri tri service geographical command of the Indian arm forces, ये भी याद रखिएगा। And what is the state animal? The state animal the sea cow which is known as the dugong. Dugong is the state animal of Andaman and Nicobar island. आप लोग याद रखिएगा dugong is the state animal of Andaman and Nicobar island. और वेजिटेशन क्या है? ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट। और बना था कैसे के? Collision between Indian plate and Burma minor plate. तो देखते हैं इसको पिक्चर में। देखिए ये वाला है नॉर्थ Andaman जहाँ पे saddle peak है, ये मिडिल Andaman, ये साउथ Andaman, मैंने बताया था ये निकोबार है ये वाला, ये लिटिल निकोबार। अब इसको जो डिवाइड करता है चैनल वगैरह की बात भी डिटेल्स में करेंगे। तो देखते हैं वोल्केनो के ऊपर। The Barren, Barren and Narcondam, Barren and Narcondam island north of the Port Blair. हमने दिखा, बताया था पोर्ट ब्लेयर, ये, ये वाला हिस्सा की बात कर रहा हूँ, north of the Port Blair और वोल्केनिक आइलैंड्स, एक्टिव वोल्केनो है वहाँ पे। तो याद रखिएगा बैरन कभी कभी क्वेश्चन बन जाती है, बैरन एंड नारकोंडम, बैरन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको याद रखिएगा। अब बात करेंगे ट्राइब के ऊपर। सो Andaman में क्या क्या ट्राइब मिला जाता है। देखो Andaman में दो टाइप का मैं दिख-, यहाँ पे दिखाया हूँ, एक Andaman नेग्रिटो ट्राइब्स, इस कौन सा कौन सा लेके बनता है, the great Andamanese, Onge and Jarawa and Sentinelese. ये सेंटिनलीज जो, अ, ट्राइब है ये बहुत ही डेंजरस है, ये, ये सेंटिनलीज ट्राइब है। ये पिक्चर लिया गया था जब उनसे पहली बार कांटेक्ट करने की कोशिश की गई थी, लेकिन उन्होंने उनके तरफ से हथियार फेंकना शुरू किया तो कांटेक्ट हो नहीं पाई। तो याद रखिएगा Andaman नेग्रिटोस ट्राइब, जिसमें अंडा, ग्रेट अंडमानीज, ओंगेस, जरवा एंड सेंटिनलीज। लेकिन निकोबार मंगोलॉइड ट्राइब में ये आता है सोम्पेन आते हैं एंड निकोबारिस, ठीक है, याद रखिएगा सोम्पेन एंड निकोबारिस। सेंटिनलीज जो आइलैंड है, ट्राइब है, ये एक्चुअली आइसोलेटेड हैं, अभी भी आइसोलेटेड हैं। और government of India I think 1956 में भूल जा रहा हूँ डेट, उनको पूरा रिजर्व ट्राइब करके रखे हैं। मतलब वहाँ पे पेट्रोलिंग भी होती है कि उनको कोई अटैक ना करे बाहर के हिस्से से। अब देखते हैं कुछ आइलैंड, इंपॉर्टेंट आइलैंड के बारे में जो अभी उसका नेम को चेंज किया गया है। एक है रोज़ आइलैंड, जिसको नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप करके बोला जाता है। रोज़ आइलैंड को क्या बोला जाता है, मैं ग्रीन ले लूँ, हाँ, नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप। ये याद रखिएगा, क्वेश्चन बहुत बार बनता है। रोज़ आइलैंड नेताजी सुभाष चंद्र बोस, ये वाला फर्स्ट। रोज़ आइलैंड कहाँ है, ये वाला पार्ट देखो, ये वाला रोज़ आइलैंड है, आपको दिख रहा होगा। Then Neil island, Neil island को कन्वर्ट, नाम चेंज करके शहीद द्वीप रखा गया है। अब नील आइलैंड कहाँ है, नील आइलैंड भी यहीं पे है, ये वाला पार्ट, ये वाला नील आइलैंड, ये वाला Rose island and the Havelock island. Havelock island को swarajdeep, ये वाला हैवेलॉक आइलैंड है, देखो ये वाला हैवेलॉक आइलैंड, इसको swarajdeep कहा जाता है। तो क्वेश्चन बनता है यहाँ से, रोज आइलैंड को नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप, नील आइलैंड को शहीद द्वीप एंड हैवेलॉक आइलैंड को swarajdeep. आई होप कि इससे कोई कंफ्यूजन आपको होगा नहीं। अब देखते हैं जो चैनल की बात कर रहे थे, 10 degree channel. So 10 degree channel separate, मैं फिर से रेड ले लूँ, हाँ, 10 डिग्री चैनल सेपरेट किसको किसको करता है, Andaman and Nicobar को। देखिए ये वाला जो पार्ट, ये वाला जो पार्ट है, ये वाला हिस्सा, ये 10 डिग्री चैनल है। ये डिवाइड किसको करता है, सेपरेट किसको करता है, इधर Andaman का हिस्सा रह गया, इधर निकोबार का हिस्सा रह गया। तो 10 डिग्री चैनल सेपरेट और divide Andaman and Nicobar island. अब जब बात आई चैनल की डिग्री की, तो हम बता देते हैं कि एक है 8 डिग्री चैनल। 8 डिग्री चैनल किसको डिवाइड करती है ना, लाक्षाद्वीप एंड मालदीव्स, लाक्षाद्वीप एंड मालदीव्स, याद रखिएगा लाक्षाद्वीप एंड मालदीव्स। और एक है 9 डिग्री चैनल। 9 डिग्री चैनल किसको डिवाइड करती है, ये लाक्षाद्वीप एंड मिनिकॉय, याद रखिएगा। मैं तीन और एक बार बता देता हूँ। एक है 10 डिग्री चैनल जो कि सेपरेट करती है Andaman and Nicobar को, ठीक है, एंड 8 डिग्री चैनल एक है जो लाक्षाद्वीप एंड मालदीव्स को, एंड 9 डिग्री चैनल जो लाक्स एंड वो किसको किसको डिवाइड करती है, लाक्षाद्वीप एंड मिनिकॉय। तो ये क्वेश्चन बन सकता है जैसे कि which channel separates Andaman and Nicobar, तो आप याद रखिएगा 10 डिग्री चैनल।
अब आता है Duncan passage, Duncan passage, Duncan passage भी इंपॉर्टेंट है। Duncan passage separates Little Andaman from South Andaman. देखिए ये वाला जो है डुंकन पैसेज, ठीक है, ये लिटिल Andaman और साउथ Andaman को डिवाइड करता है, याद रखिएगा। पहले तो बताया था 10 degree channel, 9 degree channel, 8 degree channel, अब ये डुंकन पैसेज, इसको भी याद रखिएगा। देन एडमिनिस्ट्रेटिव की थोड़ा बात करते हैं, जैसे कि, अ, the union territory, the union territory of Andaman and Nicobar Island comes under the jurisdiction of Calcutta High Court. Calcutta High Court याद रखिएगा बहुत अच्छे से, कलकत्ता हाई कोर्ट वेस्ट बंगाल को भी जुडिस्डिक्शन करती है और Andaman निकोबार को भी। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट, मतलब आ सकती है, क्वेश्चन बन सकता है यहाँ से कि कलकत्ता हाई कोर्ट, याद रखिएगा कलकत्ता हाई कोर्ट जो Andaman निकोबार को भी, मतलब Andaman निकोबार भी उसके जुडिस्डिक्शन में आता है। देन अगर कोलकाता हाई कोर्ट की बात करें हम, it is the first high court, it is the first high court of India and it was inaugurated in 1862। कब बना था? 1862, फर्स्ट हाई कोर्ट। सो याद रखिएगा कि the Andaman and Nicobar Island comes under the jurisdiction of Calcutta High Court. अब और थोड़ा बात करते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप के बारे में, जैसे कि, अ, the Andaman and Nicobar Islands has only one Lok Sabha seat, only one Lok Sabha seat याद रखिएगा। As it is the union territories, the president of India is the chief administrator, है ना। ये यूनियन टेरिटरीज है, यूटी है, इसलिए the president of India is the chief administrator. Central government rules the union territory through a lieutenant governor. आपको पता भी होगा कि यूटी ये लेफ्टिनेंट गवर्नर के द्वारा शासित होता है। अब आता है कि लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन अपॉइंट करता है ना, लेफ्टिनेंट गवर्नर ये बहुत इंपॉर्टेंट है, is appointed by the president of India. Lieutenant governor is appointed by the president of India and the lieutenant governor is assisted by the adviser who is an IAS. ठीक है, लेफ्टिनेंट गवर्नर को जो सलाह देते हैं, असिस्ट करते हैं, वो एक आईएएस होते हैं। अब बात करेंगे रिलीजियस डिस्ट्रीब्यूशन की। देखिए रिलीजियस डिस्ट्रीब्यूशन अगर बात करें, ये मैंने एक मैप कॉपी किया हुआ है, ये वाला जो 69.4% आप देख रहे हो ये हिंदू कम्युनिटी है, है ना। अकॉर्डिंग टू, हाँ याद रखिए, अकॉर्डिंग टू 2011 का सेंसस के हिसाब से, according to 2011 census, as per 2011 census, Hindu are, Hindus are the majority. Then Christian कितना है, 21.8%, देन मुस्लिम, मुस्लिम है 8.5% एंड अदर्स बहुत ही रेयर है। तो हाईएस्ट कौन सा है, हिंदू।
अब हमने यहाँ पे लैंग्वेज को मेंशन नहीं किया है, लेकिन आप याद रखिएगा बंगाली जो होता है हाईएस्ट स्पीकिंग लैंग्वेज यहाँ पे है बंगाली, और बाकी बहुत सारे लैंग्वेज है जैसे कि मलयालम, और भी बहुत सारे लैंग्वेज हैं, तो बंगाली याद रखिएगा। देन आते हैं कुछ क्वेश्चन के ऊपर। सो ये क्वेश्चन बहुत ही ईजी है। What is the state animal of island of Andaman and Nicobar द्वीपपुंज? हमने बताया था डॉल्फिन नहीं होगा, कौन सा answer? Dugong. Dugong is the state animal of Andaman and Nicobar island. Then what is the line separate Andaman and Nicobar island? ये आपके लिए मैं छोड़ देता हूँ, कौन सा होगा आप बताइएगा कमेंट में। Then which high court serves as the judiciary of Andaman and Nicobar? कौन सा बताया था? Karnataka no, Madras high court no, Calcutta yes. ये क्वेश्चन नंबर टू आप, आप लोगों के लिए पेंडिंग रहा, इसका जो भी आंसर होगा आप कमेंट में बता सकते हैं। आप अगर बताएंगे तो आपको याद रहेगी हमेशा के लिए। तो देन इतना ही आज के लिए, छोटा सा टॉपिक था बस। उसके हमने ज्योग्राफी की बात की, उसके हमने रिलीजन पे बात की, एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप पे बात किया, कोलकाता हाई कोर्ट के बारे में बात किया, डुंकन पैसेज के बारे में बात किया, ten degree channel, eight degree channel, nine degree channel सब के बारे में बात किया। अब जो नेम चेंजेस हुआ है उसके बारे में भी बात किया। देन ट्राइब्स के बारे में बात किया, सेंटिनल आइलैंड के बारे में बात किया, बैरन आइलैंड याद रखिएगा। तो आई होप कि आपको आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग लगा होगा और काम आया होगा। So thank you so much, take care and God bless you.